Welcome to technical Shiza. अगर आप भी अपने कम revenue की वजह से परेशान हैं तो ये वीडियो ख़ास तौर पर आपके लिए है। दरअसल यहाँ पर मैं आपको दो पिक्चर्स दिखा रही हूँ। एक पिक्चर के अंदर है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का revenue और एक पिक्चर के अंदर है जनवरी, फरवरी और मार्च का revenue, क्योंकि अप्रैल तो अभी स्टार्ट हुआ है तो उसको काउंट नहीं करेंगे। अब जब आपने ये दोनों पिक्चर देख लिया है तो आपको लग रहा होगा कि शायद व्यूज़ का कोई चक्कर है। व्यूज़ का कोई चक्कर नहीं है। आए हम YouTube की गेम समझते हैं। दरअसल हर साल ऐसा होता है कि साल के एंड के ऊपर आपका revenue ज़्यादा होता है, जबकि साल के शुरू में आपका revenue जो होता है कम होता है, और ऐसा हर साल होता है। अब आप सोच रहे होंगे इसका रीज़न क्या है, तो इसका रीज़न है YouTube का खाली बटवा। दरअसल होता क्या है ना कि साल के एंड के ऊपर शादी सीज़न होता है, लोगों की बर्थडेज आती है, न्यू ईयर होता है और आ, मतलब काफ़ी कुछ चल रहा होता है और लोग थके भी होते हैं। वो कहते हैं कि हम सारा साल कमाया है हमने, अब लास्ट पे हम लोग आ, जो है वेकेशंस पे चले जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोगों की बर्थडे आती है, काफ़ी स्पेशल लोगों की भी बर्थडे आती है, लेकिन जब अक्टूबर में मेरी बर्थडे आती है तो सब भूल जाते हैं। तो ऐसे में YouTube का इससे क्या लिंक है? YouTube का इससे ये लिंक है कि जो ब्रांड्स होते हैं वो लोगों को अपने प्रोडक्ट बेचने के लिए, यानी कि वो चाहते हैं कि लोग हमसे गिफ्ट वगैरह ख़रीदें या हमसे उनके अगर पास अगर उनके पास पैसे हैं तो वो हमसे चीज़ें ख़रीदें। इसलिए साल के लास्ट में लोग ज़्यादा से ज़्यादा एड्स चलाते हैं और हम सब जानते हैं कि YouTube ऐसी कंपनी है जो कि एड्स पर ही कमाती है, तो इसलिए ज़्यादा एड्स होंगी, ज़्यादा लोग एड्स चलवाएंगे तो YouTube के पास ज़्यादा अर्निंग आएगी और वो आपको भी ज़्यादा revenue देंगे। सॉरी, मैं कहने लगी थी सैलरी देंगे। देखिए YouTube पर एक छोटी सी बात मैं आपको बताती हूँ कि आप सैलरी बेस नहीं है, YouTube के लिए आप काम नहीं कर रहे हो, YouTube के साथ मिलके आप काम कर रहे हो, ये भी आपका एक अपना बिजनेस है, ठीक है। वो आगे मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से। अच्छा, अब YouTube ने साफ साफ बोला हुआ है कि वो मौके की मुनासबत से revenue को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और मौका क्या? मौका मतलब कि सीज़न या फेस्टिवल्स। अब देखिए जैसे ईद आएगी, क्रिसमस आएगा या फिर दिवाली या कुछ इस तरह की चीज़ें आएंगी तो ऑटोमेटिकली लोग जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा ऐड देंगे, कोई पटाखों की, कोई कपड़ों की, कोई जूतों की, कोई वॉचेस की, ब्रांड्स की, कुछ इस तरह से। तो इस तरह से जब वो ज़्यादा ऐड देंगे तो आपका revenue ऑटोमेटिकली ज़्यादा ही बनेगा और जब वो एड्स नहीं देंगे तो आपका revenue कम बनेगा। अब इससे इतना भी दिल हारने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बहुत सारे ब्रांड साल के शुरू के अंदर भी अपनी एड्स जो है वो चलवाते हैं, जैसे कि फ़िटनेस ब्रांड और जॉगिंग ब्रांड, डाइटिशियंस वगैरह, और बहुत सारे जो ब्रांड्स हैं वो प्रेफर करते हैं कि वो साल के शुरुआत में अपने एडवर्टाइजिंग करें। अगर आप CPM और RPM को समझते हैं तो इसके ऊपर फोकस किया करें और इसको नोटिस में लिया करें। जैसे ही आपका revenue जो है वो ज़्यादा होता है, आप फ़ौरन से ज़्यादा वीडियोस बनाना शुरू कर दें, ख़ासतौर पे उस टॉपिक पे जो आपके व्यूअर्स ज़्यादा से ज़्यादा देख रहे हैं। तो इस तरह से आपकी ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो सकती है।
तो अब आपको समझ आ गया होगा एक बहुत बड़ा रीज़न कि क्यों साल के एंड में हर दूसरा चैनल गिव अवे कर रहा होता है, ब्लैक फ्राइडे कर रहा होता है, डिस्काउंट्स दे रहा होता है, अपनी मर्जिस चढ़ा रहा होता है और मतलब लाइव ज़्यादा से ज़्यादा कर रहा होता है, जबकि साल के शुरू में ऐसा थोड़ा कम ही देखने को मिला है, मतलब कम एफर्ट करते हैं लोग अपने चैनल के ऊपर और ये लॉजिक भी बनता है। अब देखो ना, अगर आप उसी स्पीड से वीडियो बनाते रहोगे तो इस चीज़ का कोई लॉजिक नहीं निकलेगा कि आप मेहनत उतनी कर रहे हो और आपको पैसा जो है वो कम मिल रहा है। अच्छा, तो अगर आप वीडियो नहीं बना रहे हो तो फिर आप क्या करोगे? सबसे पहला जो काम आप नहीं करोगे वो ये है कि अपने आपने जिन वीडियो के ऊपर ज़्यादा पैसा कमाया है उन वीडियो का पैसा उठा के आप इन वीडियोस में नहीं डालोगे जो कि आप नेक्स्ट बनाने वाले हो, क्योंकि आपको पता है कि हर वीडियो जो है वो फ्री में नहीं बनती है, हर वीडियो की कुछ ना कुछ कॉस्ट होती है। अगर आप कुकिंग का चैनल है तो ऑब्वियसली उसमें सब्जियां वगैरह सब लगती हैं, और अगर आपका कॉमेडी का चैनल है तो दोस्तों को इकट्ठा करना, फिर फिर उसके ऊपर से चीज़ें लेके आना कुछ जो कि वीडियो में यूज़ होने वाली है, मतलब काफ़ी लोग एफर्ट करते हैं अपनी वीडियो को बनाने के लिए, तो उन लोगों को अपनी एफर्ट थोड़ी कम करनी चाहिए साल के इस हिस्से में, ताकि वो अपने जो पैसे हैं उनको गंवा ना दे, लेकिन उसके बदले में वो अपने पैसों को अच्छे इस्तेमाल में लेके आ सकते हैं। आप इन पैसों को कम revenue वाले दिनों में किसी और चीज़ के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो जिससे कि आपको अच्छा पैसा आए। और फिर अगर आप वीडियो नहीं बना रहे हो तो अपना वक्त जो है कुछ सीखने में इन्वेस्ट कर दो जो कि आपको YouTube के अंदर या आपकी लाइफ के अंदर आइंदा आने वाले सालों में या महीनों में काम आएगा। जैसे कि आप अपनी एडिटिंग कोई कोर्स कर सकते हो आप, और ऑनलाइन कोर्स के ज़रिए आप फ्री में एडिटिंग सीख सकते हो मेरे दूसरे चैनल पे जिसका नाम है नींबू एडिट्स, जिसका लिंक मैं आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, उसको भी आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। या फिर आप जस्ट ब्रेक ले सकते हो, आप अपनी बैटरी को चार्ज कर सकते हो, ये हमेशा काम करता है, हमेशा। आप जब एक दफ़ा रेस्ट करके दोबारा काम करना शुरू करते हो तो लाजिम है कि आपके पास ढेरों ढेर न्यू आइडियाज़ आते हैं। वैसे वाईटी पर कभी ट्रस्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि आप इस चीज़ को कभी कंट्रोल नहीं कर सकते कि आप कितना revenue कमाने वाले हो या कितना नहीं, लेकिन कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। लेकिन इस सब के बावजूद YouTube की मर्ज़ी है कि वो आपको कभी-कभी ज़्यादा revenue देगी और कभी आपको कम revenue दे देगी। वैसे YouTube के revenue के अलावा भी आप पैसे कमा सकते हो YouTube से, जैसे कि आप ब्रांड डील्स दे सकते हो या आप sponsorship ले सकते हो, और इस चीज़ में तो आप कंट्रोल भी कर सकते हो कि आपको कितना पैसा लेना है और कितना नहीं। आप अपनी प्रोडक्ट सर्विस शुरू कर सकते हो या अपनी मर्जिस को आ, बना सकते हो जिसके अंदर अपनी टी शर्ट, ग्लासेस या कप्स या कुछ इस तरह से आप सेल कर सकते हो और इससे भी आपको अर्निंग आ सकती है। और हाँ, अगर आप अपने किसी प्रोडक्ट के बारे में या अपने किसी चीज़ के बारे में बात करें तो उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन और अपने फर्स्ट comment और आई बटन के अंदर देना नहीं भूलेगा, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है।
और आपके व्यूअर्स के लिए भी ये बहुत ज़्यादा आसान रहेगा आप तक पहुंचना या आपकी चीज़ तक पहुंचना। अब आप सोच रहे होगे कि बड़े चैनल्स के साथ भी ऐसा होता है, तो बड़े चैनल की स्टोरी भी मैं आपको बता देती हूँ। ज़्यादातर ऐसा होता है कि जो यूट्यूबर्स होते हैं, जो लाइक वाकई बहुत बड़े यूट्यूबर होते हैं, जैसे कि प्यूडीपाई हो गया, कैरी मिनाटी हो गया, डकी भाई हो गया, तो YouTube क्या करते हैं, इनकी एक फ़िक्स सैलरी सेट कर देते हैं। मैं ऐसा नहीं कह रही कि इनकी लाजमी है फ़िक्स सैलरी होगी, मैं एग्जांपल दे रही हूँ। लाइक और भी बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर्स मौजूद हैं, तो YouTube इनकी अपने टोटल अर्निंग में से एक छोटा सा पार्ट जो है इनकी सैलरी फिक्स कर देता है कि इतना जो है इनको भेजना ही भेजना है, और वो ये इसलिए करता है ताकि ये लोग वीडियोस डालते रहें और YouTube पे काम करना बंद ना कर दें। अपने YouTube को अपना बिजनेस बनाएं, क्रिएट स्मार्ट। अब आप अपने दिल को वापस जोड़ लो, क्योंकि YouTube लॉन्ग टर्म कमाने का एक कमाल का ज़रिया है। मैं आपको बताती हूँ कैसे। क्योंकि जो आपकी वीडियो होती है वो कम से कम दो तीन पाँच साल तक चलती है और कुछ कुछ वीडियोस तो दस साल या पंद्रह साल पुरानी भी होती है और उनके ऊपर एक एक दो दो लाख भी लोग कमा सकते हैं। यानी कि म्यूज़िक वीडियो, मूवीज़ या कोई फ़नी वीडियो या फिर कोई ऐसी कुकिंग की वीडियो जो जिसकी रेसिपी बहुत ज़्यादा कमाल हो और जिसको आज तक लोग फॉलो करते हो। वैसे आप इन सब चीज़ों से पैसा कमा तो लोगे, लेकिन उसको संभालना कैसे और खर्च कैसे करना है ये ज़रा थोड़ा मुश्किल है और बहुत से लोगों को पता भी नहीं होता कि उनको ये चीज़ नहीं आती है। तो जिस तरह से आपने एबीसी करके और वन टू करके इतनी सिंपल चीज़ों से इतनी डिफ़िकल्ट स्पेलिंग और इतनी डिफ़िकल्ट लैंग्वेज सीख ली है, तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि आप पैसे को अपने पास रखना और रिच की जगह वेल्थी होना भी सीख लें, जो कि पैसा आपको एंड तक काम आता रहे और आपके हाथ से ना चला जाए, क्योंकि इसका भी एक तरीका होता है, जिस तरह दूसरी तमाम चीज़ों को सीखने का एक तरीका होता है। तो इसी के साथ अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। और मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, नींबू एडिट्स को। अल्लाह हाफिज़।